Hello fans, welcome to ManhwaPrime. ये है reincarnated as a game changer का episode 29। Now let's begin. Episode शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट, प्लीज़ जो कोई भी इस वीडियो को देख रहा है जरूर से वीडियो को लाइक करो, और न केवल इस वीडियो को, आगे जितने भी वीडियो देखो उन सभी को लाइक किया करो और उनके ऊपर एक शानदार कमेंट किया करो। पिछले 3-4 वीडियो क्या क्या मिनट के थे, लेकिन उन वीडियोस के अंदर मैंने कहा नहीं वीडियो को लाइक कमेंट करो तो किसी ने किया ही नहीं। प्लीज़ ऐसा मत किया करो। एपिसोड अच्छा लगे तो उस पर लाइक और एक शानदार कमेंट कर दिया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और अगला एपिसोड जितना जल्दी उसके उतना जल्दी आए। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक और वीडियो के ऊपर एक शानदार कमेंट कर दो। नाउ इस एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम जी हुई को देखते हैं जो कि मोली जीरो पर बैठी हुई है और कहीं भागती हुई जा रही है। मोली जीरो किसी से बहुत ज़्यादा डरा हुआ है। बगल में लीनैन और फैंग भी है जो कि इसे डर के भाग रहे हैं। वैसे इस लड़की का नाम फैंग है, ये भी तो पक्का नहीं हुआ है। हो सकता है जैसे इसने जेंडर गलत बताया वैसे नाम भी गलत बताया हो। जब तक अब इसका असली नाम नहीं पता चलता हम फैंग के साथ में आगे बढ़ेंगे। लीनन भागते हुए फैंग से कहता है हम लोग भाग क्यों रहे हैं? फैंग कहती है क्योंकि ये लोग हमारे पीछे पड़े हैं, मुझे इनसे डर लग रहा है। इसी टाइम हम देखते हैं इन तीनों के पीछे कुछ प्लेयर्स भाग रहे हैं जो कि मेनली मोली जीरो को मारना चाहते हैं। उनमें से एक प्लेयर कहता है हमें जल्दी से इस बीस्ट को पकड़ना होगा, अगर हमने इस बीस्ट को पकड़ के इसे मार दिया तो हमारा अच्छा लेवल अप हो जाएगा। डंजन के बाहर ही हमें एक मॉन्स्टर मिल गया है। इसी टाइम पर जी हुई लीनैन और फैंग से पूछती है क्या तुम दोनों सॉन्ग के दोस्त हो? लीनन कहता है हाँ वो मेरा काफ़ी अच्छा दोस्त है, वैसे तुम भी मेरे दोस्त बन सकती हो, क्या मुझे तुम्हारा नंबर मिल सकता है? फैंग कहती है अपने ध्यान रास्ते में लगाओ, अपनी बकवास बातें बंद करो। इसी टाइम पर हमें पता पड़ता है इन तीनों के पीछे जो ये बंदे पड़े हुए हैं ये सारे डोंगशन गिल्ड के नहीं हैं बल्कि रेडर्स गिल्ड के हैं। जे रियू अपने सारे बंदों को लेकर गुइलोंग से फाइट करने के लिए आया था। वो खुद तो गुइलोंग से फाइट करने चला गया, लेकिन इनको बताया कि उसको एक डीमन से फाइट करनी है। इसलिए अब इन सभी लोगों को लग रहा है कि मोली जीरो ही वो डीमन है। इसी वजह से सारे प्लेयर मोली जीरो के पीछे पड़े हैं उसे मारने के लिए। जब भागते हुए ये सारे प्लेयर्स इस बारे में बातें करने लगते हैं तब जी हुई भी ये सुन लेती है और उन सभी से कहने लगती है ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एक नॉर्मल सा मॉन्स्टर है और इससे किसी को भी कोई खतरा नहीं है। तुम सभी को शायद कोई गलतफहमी हुई है, जल्दी से हमारा पीछा छोड़ दो वरना हमें मजबूरी में तुम सभी के ऊपर अटैक करना पड़ेगा। जी हुई की बात सुनकर वो प्लेयर्स रुकने को तैयार नहीं होते, वो बस मोली जीरो के पीछे लगे रहते हैं। इसी तरह से भागते हुए सॉन्ग और जीरो के पास में पहुंचते हैं। इन दोनों को आवाज़ आती है जिसमें बहुत सारे प्लेयर चिल्ला रहे हैं देखो वो बीस्ट वहां पर है, हमें जल्दी से उसे पकड़ के मारना होगा। जीरो ने उसी डीमन की बात की थी, हम इसे मार देंगे, जिसके बाद में हमारा लेवल अप होगा और गिल्ड के अंदर हमारी तारीफ भी होगी। इसी आवाज के साथ में पेड़ों के पीछे से मोली जीरो और जी हुई बाहर निकलते हैं। प्लेयर्स मोली जीरो के एकदम पास से पहुंच चुके हैं। इसी टाइम मोली जीरो घूमकर एक प्लेयर के ऊपर एक जोर से मारती है और उसे खुद से दूर कर देती है, लेकिन इससे कुछ बदलता नहीं है। प्लेयर्स पागलों की तरह मोली जीरो के पीछे पड़े हुए हैं। ये देखकर सोंग कहता है ये सब कुछ क्या हो रहा है? जीरो ही कहता है लुआन ये सब तुम क्या कर रहे हो? ये वो डीमन नहीं है जिसके बारे में मैंने कहा था, वो तो मर चुका है, जल्दी से इसके पीछा करना बंद कर दो। ये सुनकर फाइनली वो सारे प्लेयर्स रुकते हैं। लियोन कहने लगता है अच्छा ऐसी बात है, लगता है मुझे कोई गलतफहमी हो गई थी, मुझे लगने लगा था ये डरावना सा मॉन्स्टर ही वही है जिसके बारे में आपने कहा था।
इसी टाइम पर मोरीजीरो का साइज वापस छोटा हो जाता है। वो जल्दी सोंग के पास में आकर बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगती है और फिर सोंग के हाथ पे लगे पट्टे के अंदर चली जाती है। इसी टाइम पर लीनैन और फैंग सोंग के पास में आकर उसका हाल पूछने लगते हैं। कुछ सेकंड्स में जी हुई भी सोंग के पास में आती है और सोंग से कहने लगती है, वोकोंग ने मुझे बताया कि तुम्हारे ऊपर कितना बड़ा अटैक हुआ था, तुम कितनी बुरी तरह से घायल हो गए थे। जब मुझे ये पता चला मुझे तुम्हारी बहुत ज़्यादा चिंता हो रही थी और मुझे बहुत ज़्यादा बुरा भी लग रहा था कि मैं किसी भी तरह से तुम्हारी मदद नहीं कर पा रही। सोंग कहता है, नहीं नहीं कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ। इसी टाइम पर वोकोंग इंतजार कर रहा होता है कि कोई आएगा और उससे पूछेगा कि वो कैसा है, क्योंकि इस पूरी फाइट के अंदर सबसे ज़्यादा बुरा तो उसी के साथ हुआ है। इसी टाइम पर जेरू के पास में भी उसी को साथी बंदे आते हैं और उसे कहने लगते हैं, आपने जिन जिन सामानों के लिए कहा था वो सारा हमने इकट्ठा कर दिया है, अब वहाँ जाकर आप लेवल अप कर सकते हैं। ये सुनकर जेरू खुश हो जाता है और कहने लगता है, तब तो हमें जल्दी चलना होगा। फिर वो सोंग से कहता है, सोंग क्या तुमने सोचा है कि तुम किस गिल्ड को ज्वाइन करोगे? अगर तुम्हें कोई गिल्ड ज्वाइन करना है तो रेडर्स ग्रुप का इन्विटेशन मैं तुम्हें दे रहा हूँ, तुम कभी भी इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। सोंग सोचने लगता है, अब डायरेक्टली रेडर्स गिल्ड के लीडर ने मुझे इन्विटेशन दिया है, लेकिन अभी भी मैं किसी भी गिल्ड को ज्वाइन करना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि गिल्ड को ज्वाइन करना एक लिमिटेशन की तरह है और मैं किसी भी लिमिट में बंधना नहीं चाहता। ये सोचकर सोंग जेरियो से कहता है, नहीं अभी मैं कोई गिल्ड ज्वाइन नहीं करूँगा, मुझे लगता है मैं अकेला ही ज़्यादा अच्छा काम कर सकता हूँ। जेरियो कहता है, अब मैं तुम्हें फोर्स भी नहीं कर सकता, ये पूरी तरह से तुम्हारी चॉइस है, लेकिन फिर भी मैं तुमसे कहना चाहूँगा अगर कभी भी तुम्हारा माइंड बदले तो तुम मेरे पास में आ सकते हो। मेरा गिल्ड का इन्विटेशन तुम्हारे पास हमेशा हमेशा के लिए है। और एक और बात को अच्छी तरह से याद रखना, गिल्ड को ज्वाइन करने के बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं, हमारे काफ़ी सारे दोस्त बन जाते हैं, बहुत सारी ऐसी मुसीबतें होती है जिनके अंदर अकेले जाना बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। वही उसी टाइम पर तुम्हारे साथ में तुम्हारा कोई पार्टनर हो तो वो एक तरह से उम्मीद की तरह होता है कि तुम उस प्रॉब्लम से बच के निकल सकते हो। रेडर्स गिल्ड के अंदर जितने भी प्लेयर्स हैं वो सब के सब ऐसे ही हैं, वो सब के सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट करते हैं और उन सब के सब एक दूसरे के काफ़ी अच्छे दोस्त हैं। ये सुनकर सोंग कहीं खोसा जाता है और यहाँ से सीन शिफ्ट होता है। हम आसमान में 20 किलोमीटर ऊपर का सीन देखते हैं। चारों तरफ बादल ही बादल है। उस बादलों के बीच में एक आइलैंड है, आइलैंड के अंदर समुंदर है और समुद्र के बीच में भी एक आइलैंड है और इस आइलैंड के बीच में एक घर बना हुआ है। सामने की तरफ बीच है और इस कुर्सी के बगल में रफेल खड़ी हुई है जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में है। कुर्सी के ऊपर जो बैठा हुआ है रफेल उसे कहने लगती है, मास्टर ये सब क्या हो रहा है? गेम के अंदर एक इंसान है जो कि गेम के बग्स को यूज़ कर रहा है, हमें जल्दी से उसे रोकना चाहिए, वो गेम के अंदर चीटिंग कर रहा है। हम उसके साथ में काफ़ी कुछ कर सकते हैं, या तो हम उसको बैन कर देते हैं या फिर उसको एक बहुत ही खतरनाक सज़ा देते हैं। उसके बाद में वह इसके दोबारा नहीं करेगा। अगर हम उसे छोड़ देंगे तो सबकी सब यही सब करने लग जाएंगे, पूरा का पूरा गेम एकदम बर्बाद हो जाएगा। ये सुनकर कुर्सी पर बैठा हुआ बंदा, वो इंसान जिसने इस पूरे गेम को बनाया है, वो कहने लगता है, ये तो होना ही था, मुझे इसकी पूरी उम्मीद थी और मुझे इससे कोई दिक्कत भी नहीं है। एक गेम तभी अच्छा बनता है जब उसके अंदर हर समय कुछ ना कुछ नया नया ऐड होता जाए। वर्ल्ड की सबसे शानदार चीज़ के अंदर कुछ ना कुछ कमियां तो होती है और वही कमियां उस चीज़ को और ज़्यादा शानदार बनाती है।
सेम ऐसा ही इस गेम के अंदर है। ये लड़का जो कुछ भी कर रहा है वो सब कुछ कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और वैसे भी मैं भी यही चाहता हूँ कि लोग जितना हो सके उतना ताकतवर बने, तभी तो इन्हें देखने में और ज़्यादा मजा आएगा। और ये सब जो ये भी कर रहे हैं ये सब कुछ बिल्कुल बेकार है। रियलिटी मेरे कब्जे में है, जल्दी ही इनको पता पड़ेगा ये सब कुछ मेरे पपेट्स हैं। मैंने बहुत कुछ नया इस गेम के अंदर ऐड किया है और बहुत कुछ सोच के रखा है। इस बंदे के इतना कहने के साथ ही हमें उसके सामने एक स्क्रीन शो होती है जिसके ऊपर बहुत सारे डेविल्स की पिक्चर्स बनी हुई है और ये सारे के सारे वर्ल्ड के अंदर हर जगह बिखरे हुए हैं। नीचे की साइड में एक स्क्रीन लिखी है जिसके ऊपर लिखा है डेविल्स का अटैक होने वाला है, 29 दिन बचे हैं। इसके बाद में हम वापस ज़मीन पर लौटते हैं। सॉन्ग को पता चल चुका है जिहुई के साथ में कुछ गड़बड़ चल रही है, उसके स्टैक्स खराब हो गए हैं। इसी टाइम पर जेरी अपने पूरे गिल्ड को लेकर वहां जाने की तैयारी में है। वो सॉन्ग से कहता है तुम मेरे इन्विटेशन को रिजेक्ट कर चुके हो, लेकिन फिर भी अगर तुम्हें कभी भी मेरी मदद की जरूरत हो, कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो तुम मेरे पास में आ सकते हो, मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा। लेकिन अभी मेरे यहाँ से जाने के बाद में हम दोनों वापस से राइवल बन जाएंगे। तुमने रेडर्स गिल्ड को ज्वाइन नहीं किया है, इसलिए इसे ज्वाइन ना करने के सारे नुकसान तुम्हें भुगतने होंगे और इसे ज्वाइन करने का कोई फायदा तुम्हें नहीं मिलेगा। यानी कि सब कुछ बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा जैसा कि पहले था। वापस से सभी प्लेयर्स के बीच में एक रेस शुरू हो जाएगी जिसके अंदर जो सबसे आगे निकलेगा वो बाकियों को गिरा देगा। मुझे यकीन है इस रेस के अंदर तुम ज़्यादा पीछे नहीं रहोगे। ये कहने के साथ में जेरियो वहाँ से चला जाता है। इसी के साथ ही सोंग का एक नया काम शुरू होता है, उसे जीहुई के स्ट्राइक्स को ठीक करना है, इसलिए वो जीहुई को अपने साथ में कहीं लेके जाने लगता है। लेकिन इसके लिए ये तीनों बंदे साफ मना कर देते हैं। इनमें से दो तो बेमतलब में डरे हुए हैं, पता ही नहीं इन्हें किस बात का डर है। और तीसरा बंदा वो कौन, उसकी सच में फटी हुई है, क्योंकि उसे पता है इस टाइम पर इस पूरे वर्ल्ड का सबसे मनहूस इंसान वही है। पूरी दुनिया के डेविल उसके पीछे पड़े हैं, वो कभी भी उस पर अटैक कर सकते हैं। इसलिए ये तीनों सोंग के साथ में आने से साफ मना कर देते हैं। इसलिए सोंग जीहुई को लेकर ही अपने साथ में मैप में देखते हुए किसी सिटी की तरफ जाने लगता है। इस टाइम पर सोंग पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है, लेकिन जीहुई काफी बुरी तरह डरी हुई है। उसे पूरे रास्ते पर आसपास में काफी सारे मुश्किल दिखाई दे रहे हैं। वो सोंग को रोकती है और उसे कहने लगती है, सोंग क्या सच में हमारा अभी जाना जरूरी है? अभी अभी तुमने कितनी बड़ी लड़ाई लड़ी है, बड़ी मुश्किल से हमारी जान बची है, क्या अभी ही अपनी जान को खतरे में डालना ठीक होगा? क्या तुम सच में लिविंग फॉरेस्ट की तरफ जाना चाहते हो? मैंने सुना है वहाँ पर जाने के लिए मिनिमम लेवल 28 का होना चाहिए, क्योंकि उस जगह पर जो सबसे छोटा मॉन्स्टर मिलता है वो अधिकतर लेवल 28 का ही होता है। अगर अभी हम वहाँ पे गए तो हमारे लिए मुश्किलें बहुत ज़्यादा हो सकती है। सोंग खुश होते हुए कहता है, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, हम वहाँ पर मरने के लिए नहीं जा रहे। मुझे दिखाई दे चुका है तुम्हारे स्टैक्स के अंदर कुछ गड़बड़ी चल रही है। जैसा मैं सोच पा रहा हूँ 80% चांसेस है मेरा कुछ करने के बाद में तुम पूरी तरह से ठीक हो जाओगी। वैसे क्या तुम्हें याद है हम पहली बार कब मिले थे? उस टाइम पर मेरे ऊपर बहुत सारी मुश्किलें चल रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था मैं सब कुछ खो चुका हूँ, मैं एकदम अपनी लाइफ से हार मान चुका था।
तभी मेरी मुलाकात तुमसे हुई, तुम्ही से मुझे उम्मीद मिली कि हाँ मैं अभी भी अपनी लाइफ के अंदर कुछ कर सकता हूँ। उस टाइम पर सभी लोग मुझे एकदम कचरा समझते थे, लेकिन तुमने मेरी मदद की, तुमने मुझे वो चीज़ सिखाई जिसकी मदद से मैं कुछ नहीं से कुछ बन गया। तुम्हारी वजह से मैंने गेम कोडिंग सीखी और ये समझा कि कोडिंग करके हम काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग कर सकते हैं। ये सब कहते हुए सॉन्ग अपने फ्लैशबैक के बारे में कुछ सोच रहा होता है। तभी जी हुई सॉन्ग को रोकती है और उसे कहने लगती है, ये क्या हो रहा है इस फ्लैशबैक के अंदर मैं इतनी मोटी क्यों दिखाई दे रही हूँ? उस टाइम पर मैं बिल्कुल ही मोटी नहीं थी। ये कहते हुए जी हुई सॉन्ग के पीछे की साइड में एक धीरे से मुक्का मारती है, लेकिन इस मुक्के से एक जोर से एयर प्रेशर बन जाता है जो कि सीधे जाकर पीछे की साइड में एक रेलिंग से टकराता है और इस प्रेशर से वो रेलिंग भी बहुत बुरी तरह से मुड़ जाती है। ये देखकर जी हुई बहुत चौंक जाती है और कहने लगती है, मैंने तो बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, मेरी स्ट्रेंथ के अंदर बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट आया है। सॉन्ग कहता है, हाँ सच में ये काफ़ी ज़्यादा डरावना है। सॉन्ग के इतना कहने के साथ ही इस सीरीज़ का ये एपिसोड खत्म होता है। Thank you for watching.